गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे आपकी एक्सरसाइज पॉइंट फोर पॉइंट फाइव, जिसमें है adjoint of matrix. अब adjoint of matrix है, उसके लिए मैंने पहले ही डेफिनेशन लिखी है। डेफिनेशन क्या, मैंने स्टेप्स लिखे हैं कि उसमें क्या करना है आपने। जैसे मैंने पहले आपको कराया था को फैक्टर्स निकालना, तो पहले आपने क्या करना है, एडजॉइंट के लिए हमें पहले क्या करना पड़ता है, को फैक्टर निकालना पड़ता है। Find the cofactor of the given matrix. Cofactor matrix निकालेंगे, जो आपको मैट्रिक्स दिया हुआ उसका पहले को फैक्टर निकालेंगे, फिर जो को फैक्टर हमारा आएगा उसको हम क्या कर देंगे, ट्रांसपोज। जब हम ट्रांसपोज करेंगे that is, that will be our adjoint of matrix. Okay, अभी मैं आपको बताती हूँ कि को फैक्टर कैसे निकालते हैं, क्योंकि मुझे पक्का पता है आपको को फैक्टर आप भूल गया होगा। देखिए, सपोज हम लेते हैं टू बाई टू मैट्रिक्स, ठीक है, टू बाई टू लिया हमने, वन टू थ्री फोर। अब को फैक्टर आपको पता है ये कौन सा एलिमेंट है, A one one, A one two, A two one and A two two. Cofactor भी कैसे निकालते हैं, C one one. Cofactor of A अगर इसका निकालना होगा ए वन वन का, तो वो क्या आएगा, C one one. One one है तो मतलब कैसे निकालते हैं, फर्स्ट रो, ये देखो फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को छोड़ दो, ठीक है, फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को छोड़ दो, कौन सा एलिमेंट आया, फोर, तो ये सी वन वन क्या आ गया आपका, फोर। फिर हम निकालेंगे सी वन टू, यही जो है आपका, यही जो आपका ये फर्स्ट पार्ट भी है, ठीक है, तो हम कर लेते हैं सी वन टू क्या आया, first row first row second column छोड़ा तो क्या आ गया हमारे पास, थ्री, ठीक है, क्या आ गया, थ्री। देन हम करेंगे cofactor C two one, second row first column, second row किया, ये देखो सेकंड रो छोड़ा और फर्स्ट कॉलम को छोड़ दिया, हमारे पास क्या आया, टू। देन हम करेंगे second row and second column. जब हमने देखा सेकंड रो, ये सेकंड रो और सेकंड कॉलम छोड़ दिया, हमारे पास क्या आ गया, वन, ठीक है। अब देखो ये तो मैंने आपको बताया कि लेकिन साथ में इसके साथ क्या आता था, माइनस वन की पावर इन दोनों का plus one plus one two, minus one का स्क्वायर वन, तो जब माइनस वन का स्क्वायर वन आया, one into four equals to four, but इसका माइनस वन की पावर वन प्लस टू मतलब थ्री, तो माइनस वन की पावर थ्री मतलब माइनस वन, तो minus one into three minus three, इसका कोफैक्टर क्या आएगा, माइनस थ्री। इसका क्या आया, माइनस वन की power one, two plus one वो भी थ्री, तो माइनस टू, तो इसका क्या आया, माइनस वन की power two plus two into one, ये वन इंटू वन वन। तो ये आपके आगे को फैक्टर्स। अब हम निकालेंगे को फैक्टर ऑफ ए, लिखेंगे कैसे, ये लिखा सी वन वन क्या आया फोर, सी वन टू क्या आया minus three, then C two one क्या आया टू, फिर ये क्या है माइनस टू है, तो ये सी टू टू क्या आया वन। ये हो गया आपका को फैक्टर ऑफ ए। अब आपने क्या निकालना है एडजॉइंट। मैंने बताया एडजॉइंट के लिए हम क्या करेंगे, इसका ट्रांसपोज कर देंगे, मतलब row you just convert rows into columns. Four minus three तो फोर माइनस थ्री ऐसे minus two one, this is your adjoint of the matrix. ये Cofactor matrix है, ये क्या है adjoint of the matrix. Okay, इस तरीके से करेंगे। ये हो गया टू बाई टू में। अब मैं आपको कराती हूँ थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स का। ओके, देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है, one two minus two minus one three zero two five one. अब आप खुद भी करेंगे, खुद इन द सेंस कि, अ, फटाफट कर लेंगे। देखो सी वन वन ये निकालना था ना, तो सी वन वन क्या होता है हमारा, cofactor of A one one, cofactor of A one one. अब देखिए A one one first row, first row first column छोड़ दिया, देखो क्या आया, फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम छोड़ दिया, माइनस वन की पावर वन प्लस वन, और साथ में जब ये छोड़ा, देखो जब ये छोड़ा ये और ये हमारे पास क्या बचा थ्री ज़ीरो फाइव वन ये बचा। अब इसका आपने डिटर्मिनेंट निकालना है, माइनस वन की पावर टू। अब जब आपने खुद देख लेना, जब इवन आए तो कुछ नहीं लिखना, ऑड आए तो माइनस लिख लेना, वन प्लस वन टू, इसकी पावर क्या आ रही है इवन, तो कुछ भी नहीं लिखना है क्योंकि माइनस वन की पावर इवन में ये वन ही बन जाता है। तो ये देखो थ्री वन जा three minus zero into five zero which is equal to three. अब C one two cofactor of A one two minus one की power one plus two three, three even odd बना ना, तो अब इसके साथ माइनस आ जाएगा। ओके, यहाँ देखिए one two first row, first row छोड़ो, सेकंड कॉलम छोड़ो, हमारे पास क्या आया माइनस टू, सच टू माइनस टू और यहाँ फाइव वन। अब इसको करो, यहाँ क्या आएगा माइनस का टू वन ज़ा टू वन ज़ा two minus minus plus five two ज़ा ten, which is ten plus two twelve, और ये क्या बन गया माइनस ट्वेल्व। ओके, ये आपका आया सी वन टू। लिख लीजिए आप C one one C one two, ठीक है। फिर हम आगे करते हैं। अब हम क्या निकालेंगे सी वन थ्री। देखो आप यहीं से देख, देख लेते हैं साथ में।
सी वन थ्री, ठीक है, सी वन थ्री। तो वो क्या आएगा, फ़र्स्ट रो को फैक्टर ऑफ किसका, cofactor of A one three, minus one की पावर एक प्लस तीन, चार हो गया, इवन हो गया, आप कुछ नहीं लिखेंगे। First row third column, first row third column को छोड़ा, क्या मिला, two minus two three and zero. तो ये क्या टू ज़ीरो ज़ा ज़ीरो और minus minus plus three to ज़ा सिक्स, ये आ गया। इन द सेम वे आप सारे निकालेंगे, C two one, C two two, C two three, C three one, C three two and C three three. ये क्या होगा, cofactor of A two one, cofactor of A two two, cofactor of A two three, cofactor of A three one, cofactor of A three two, cofactor of A three three. अब देखिए टू वन किसका निकालना है, कोफैक्टर ऑफ, यहाँ देखिए कोफैक्टर ऑफ किसका निकाल लेंगे हम, यहाँ पे टू वन, टू वन है, माइनस वन की power two plus one three, मतलब माइनस लगेगा, यहाँ लिख लो माइनस, ठीक है। अब टू वन सेकेंड रो, ये सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम छोड़ा, क्या मिला हमारे पास, minus one two zero one, one one ज़ा माइनस वन और टू ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, तो माइनस वन आया, माइनस माइनस प्लस का वन हो गया, ठीक है। Second row second column, second row second column छोड़ दिया, हमारे पास क्या आया, one minus two two one, one one ज़ा वन, तो minus minus plus two to ज़ा फोर, फोर प्लस वन फाइव, और लेकिन माइनस वन की पावर क्या आएगी, टू प्लस टू फोर, तो पॉजिटिव हो गया, तो यहाँ क्या आ गया five. Then two three three और टू फाइव, माइनस आएगा, माइनस लिख लो। Second row second row third column छोड़ दिया, one zero zero minus minus plus, लेकिन एक और माइनस माइनस टू वन जा टू, तो माइनस ये भी माइनस प्लस टू। आप इसको डिटेल में कर लीजिए, ठीक है, अच्छे से कर लिए। मैं आपको ये थर्ड रो फर्स्ट कॉलम जब छोड़ा, ये आ गया minus five minus six minus eleven, three one four, कोई ज़रूरत नहीं है, नेगेटिव नहीं आया। Three two third row second column, five one जा फाइव माइनस फोर वन, और ये ऑड आया तो माइनस का आ गया। अब यहाँ थर्ड रो थर्ड कॉलम छोड़ा, थ्री वन जा three minus minus plus two five, ठीक है, और ये इवन है तो ये इवन, ठीक है। जब आप लोगों को आ जाएगा ना, आप भी फिर इतनी आसानी से कर लीजिएंगे, जैसे फटाफट हम कर रहे हैं ना, वैसे आप लोग भी कर लोगे जब आप थोड़ा सा इसको एक बार कर लोगे, ठीक है। अभी आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो ऐसे। अब देखो वहाँ पे वन वन का आया था, वन वन आया था थ्री, थ्री, फिर वन टू क्या आया, माइनस का ट्वेल्व, फिर six, then one five two, minus eleven, minus one और फाइव। अब आपको पता है ये तो हुआ कोफैक्टर। अब एडजॉइंट क्या करेंगे, एडजॉइंट होता है इसका transpose, minus twelve six one five two minus eleven minus one और फाइव, ये आ गया इसका एडजॉइंट। इसी तरीके से आप सारे निकालेंगे, ठीक है। अब हमारे पास एक चीज़ है, अब हम देखेंगे एक रिज़ल्ट है, ठीक है, वो रिज़ल्ट भी प्रूव करना है। वो रिज़ल्ट क्या कहता है, अब क्वेश्चन भी आया वेरीफाई करना, थर्ड क्वेश्चन आपका वही है। जो रिज़ल्ट होते हैं वो आपको एक्सरसाइज में भी कराते हैं, इसलिए आप याद भी रखना। वेरीफाई क्या है, ए मतलब जो हमारे पास मैट्रिक्स है, गिवन मैट्रिक्स, वो मल्टीप्लाई एडजॉइंट ऑफ ए, उसका एडजॉइंट निकालेंगे, ठीक है, और वो किसके इक्वल होगा, adjoint of A into A equals to mod of A into I, ठीक है, determinant of A into I. ये कौन सी प्रॉपर्टी है, इसको हम बोलते हैं commutative property, A into B equals to B into A, okay. तो ये होल्ड करता है, मतलब अगर आप चाहे ए को पहले रख के मल्टीप्लाई करो, चाहे इसको पहले रखो और बाद में ये रखो, वो सेम होता है और डिटर्मिनेंट इनटू आइडेंटिटी के इक्वल होता है। ये आपने प्रूफ करना है, ठीक है। देखिए मैंने मैट्रिक्स लिया टू माइनस फोर, अच्छा हम हम इसमें भी प्रूफ कर सकते हैं जो हमने ऊपर किया है उसको मल्टीप्लाई करके भी, ठीक है, पर चलो इसी के साथ साथ ही आपका एक और क्वेश्चन हो जाएगा। ये देखिए, अब पहले इसका डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल लीजिए। डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं, minus six into two minus twelve, minus minus plus four three ज़ा ट्वेल्व इक्वल्स टू ज़ीरो। Determinant of A तो ज़ीरो के इक्वल आ गया। अब हम क्या करेंगे, ये वाली कर लो determinant of A into I, क्योंकि डिटर्मिनेंट ऑफ ए क्या आ गया ज़ीरो, आई क्या था one zero zero one, identity matrix अगर टू बाई टू है तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी हम क्या लेंगे two by two, zero into ये सारा कितना बन गया ज़ीरो। अब हम देखो अ, क्या करना है, एडजॉइंट ए निकालना है, and to find the adjoint A you have to find out the cofactor matrix. Cofactor matrix तो सी वन वन क्या निकलेगा, first row first column, first row first column छोड़ा, माइनस वन की power one plus one into minus six, ये क्या आया पॉजिटिव, मतलब इवन है तो ये वन ही आया, तो ये क्या बन गया माइनस सिक्स। वन टू ये ऑड है तो माइनस आएगा, first row second column, first row second column minus four, minus convert हो चेंज हो जाएगा प्लस का फोर, फिर C one two C two one, Second row second row second row first column three two one three odd है तो माइनस वन की power two plus one into three minus का three then C two two C second row second column second row second column छोड़ा तो क्या आया? टू माइनस वन की power two plus two positive तो क्या आ गया? प्लस का टू ठीक है? ये निकल गया हमारा कोफैक्टर अब ये तो आया हमारा कोफैक्टर अब हम क्या निकालेंगे? इसका एडजॉइंट अब आप डायरेक्टली भी लिख सकते हो adjoint ऑफ़ ए ठीक है? वो क्या होता है? कोफैक्टर का ट्रांसपोज मतलब सी वन वन कहाँ आएगा? यहाँ। लेकिन सी वन टू यहाँ आता था, अब सी वन टू कहाँ आएगा? सी वन टू यहाँ आता था C one one first row second column ठीक है? वो यहाँ आता था। तो अब देखो अच्छा पहले आप को फैक्टर ही लिख लीजिए, minus six, four, minus three और टू, ठीक है? ये आ गया आपका adjoint, minus six, four, minus three और टू। ओके, ठीक है, ये adjoint ऑफ़ ए निकालना है, बट मैंने अभी आपके लिए पहले क्या लिखा, सिंपली को फैक्टर ही लिखा ताकि कोई अभी कंफ्यूजन ना हो, बाद में आप जैसे करना होगा कर लीजिएगा। adjoint ऑफ़ ए क्या निकलेगा, इसका ट्रांसपोज माइनस सिक्स फोर यहाँ, माइनस थ्री यहाँ और टू यहाँ। अब क्या करेंगे हम, adjoint of A multiply by क्या, ए निकालना है ना, और हमें ये भी प्रूफ करना है A into adjoint of A, ठीक है। अभी हम कर लेते हैं जी, जो मर्जी कर लीजिए। सपोज अब हमारे पास ए की वैल्यू क्या है, ए की वैल्यू है now find A into adjoint A, ठीक है। ए क्या है आपका, two minus four three minus six, फिर यहाँ minus six four minus three two. I hope आपको अब ये matrix मल्टीप्लिकेशन आ जाती होगी क्योंकि आपने पहले की है, तो इस, नहीं अगर आती है आप इसकी पुराने वीडियोस देखो, उसमें बनाए हुए हैं लेक्चर आपके इस पर, तो वो कर लीजिए। Two six twelve minus twelve plus twelve minus six plus six, ठीक है। फिर ट्वेंटी फोर, फोर सिक्स ट्वेंटी फोर और ये सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर माइनस माइनस का ट्वेंटी फोर, then यहाँ माइनस का ट्वेल्व और यहाँ पे क्या आया, ये माइनस माइनस प्लस का ट्वेल्व और यहाँ माइनस का twelve which is equal to zero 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 zero. अब वैसे ही आप क्या करेंगे, A into adjoint of A निकाला, अब adjoint of A into A, क्योंकि आपको पता है matrix multiplication is not commutative, इसीलिए हमें ये प्रूव करना है कि ये हो रहा है, लेकिन adjoint of A into A जो है वो कम्यूटेटिव है। ऐसे ज़रूरी नहीं है कि ये रिज़ल्ट जो है इक्वल आए, क्योंकि ये not equal भी आते हैं। अब यहाँ देखिए ये क्या बनेगा, minus twelve minus minus plus का ट्वेल्व माइनस एटीन प्लस का एटीन, फोर टू ज़ा एट माइनस एट ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व। ओके, ये सारा क्या आ गया, ज़ीरो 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 ज़ीरो। ठीक है, तो अब वही वो हमने ये फ्रॉम कहाँ, फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड आप लिख सकते हैं फ्रॉम दिस। देखिए first second and third, it is verified. Okay, it is verified from first second and third. Adjoint A into A equals to A into adjoint A equals to determinant of A into I. Okay, ये हमारा प्रूफ हो गया। Thank you so much. और आप बच्चों ये करो, मतलब इसको बार बार प्रैक्टिस करते चलो और अपने ये फेयर नोटबुक पे भी लिखो और उसके बाद आप अपना रफ नोटबुक पे भी प्रैक्टिस करो और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो ताकि वो लोग भी देख सकें। और अगर आपको इनमें से कुछ डाउट क्लियर नहीं है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए और मैं आपको आपके डाउट भी क्लियर करने के लिए कोई टाइमिंग दे दूँगी। Okay, thank you so much.